प्राचीन समय से हम देखते और सुनते आ रहे हैं कि जब भी कोई मरता है तो उसके शव को शमशान ले जाते वक्त उसके परिजन आदि राम नाम सत्य है बोलते हुए उसे लेकर जाते हैं। लेकिन इस बोलने के पीछे असल उद्देश्य कुछ ही लोगों को पता होगा कि आखिर मृतक के शव यात्रा के समय ऐसा क्यों कहा जाता है। महाभारत में धर्मराज युधिष्ठिर ने एक श्लोक के बारे में बताया है, जिससे इस वाक्य को कहने का सही अर्थ पता लगता है। मृतक को जब शमशान ले जाते हैं तब कहते हैं राम नाम सत्य है, परंतु जहां घर लौटे तो राम नाम को भूलकर मोह माया में लिप्त हो जाते हैं। मृतक के घर वाले ही सबसे पहले मृतक के माल को संभालने की चिंता में लगते हैं और माल पर लड़ते भिड़ते हैं। धर्मराज युधिष्ठिर ने आगे कहते हैं, नित्य ही प्राणी मरते हैं, लेकिन शेष परिजन संपत्ति को ही चाहते हैं। इससे बढ़कर क्या आश्चर्य होगा। शव यात्रा में राम नाम सत्य है ये शब्द मृतक को सुनाने के लिए नहीं बोले जाते, क्योंकि जो मर गया वो सुन नहीं सकता। ये शब्द प्रतीकात्मक रूप से मरने वाले व्यक्ति की ओर से उपस्थित लोगों के लिए बोले जाते हैं। मानो मरने वाला जाते जाते अपने परिजनों को यह बताना चाहता है कि देखो, मैंने जीवन भर पाई पाई जोड़ कर रखी, लेकिन आज मैं बिल्कुल खाली हाथ जा रहा हूँ, कुछ भी अपने साथ लेकर नहीं जा रहा हूँ। इसलिए माया के लिए नहीं लड़ना। जैसे राम मोह माया में नहीं फंसे, वैसे तुम लोग भी मोह माया में मत फंसना, क्योंकि माया सत्य नहीं है, सिर्फ राम नाम ही सत्य है। जिस तरह आज मेरी गति हो रही है, ऐसी ही गति एक ना एक दिन सभी की होने वाली है। किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो सबसे ज़्यादा दुख उसके परिजनों और रिश्तेदारों को होता है। राम नाम सत्य है का जाप करने से परिजनों और रिश्तेदारों को मानसिक शांति मिलती है। दुख की इस घड़ी में उन्हें यह एहसास होता है कि पूरा संसार महज एक भ्रम है और कुछ नहीं। जिस व्यक्ति की मृत्यु हुई है उसका जो भी नाम था वह अब नहीं है। अब तो सिर्फ राम नाम सत्य है। जब किसी की मृत्यु होती है तब उस व्यक्ति की आत्मा शरीर को छोड़कर ब्रह्मांड में लीन हो जाती है। जिस व्यक्ति के कर्म अच्छे हों या जिस व्यक्ति ने पुण्य किए हों, उन्हें तो मुक्ति मिल जाती है और वे मरने के बाद आगे की यात्रा के लिए बढ़ जाते हैं। किंतु कलयुग में ऐसा कम ही होता है। लोगों के बुरे कर्मों की वजह से लोगों को मुक्ति नहीं मिलती, जिससे वे मरने के बाद भी किसी और शरीर में जाने की कोशिश करते हैं। ऐसे में राम नाम सत्य है यह वाक्य वहाँ उपस्थित सभी लोगों के लिए एक कवच का काम करता है, जो मृत देह से प्रक्षेपित होने वाली काली शक्ति से उनका रक्षण करता है। राम नाम सत्य है, यह बात इंसान जीते जी समझ ले तो उसका कल्याण हो जाए, लेकिन इंसान मोह माया में इतना फंस जाता है कि सब कुछ जानते समझते हुए भी जीते जी वो इस बात को स्वीकार नहीं कर पाता। इसलिए यदि शव यात्रा के समय के अलावा किसी अन्य अवसर पर किसी ने राम नाम सत्य है ऐसा बोल दिया तो उसे अंतिम संस्कार के क्रिया के तौर पर देखकर ऐसे बोल को अपशगुन माना जाता है। आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी कृपया कमेंट करके मुझे बताइएगा, और साथ ही आप इस वीडियो में मेरे साथ बने रहे इसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और जय हिंद दोस्तों।